हलो परेंटे पेंट्स बल्कम बैक टो मैं जानल देखेंटे पैंट्स अग्वीडियो में बनाएंगे रिस हमारे का रिजाइन लगें तीन उम्बर कानशी के लिए बहुत ए संदर सी ड्रेस हमने आज बनाईए तो चलिए असकी वीडियो स्टाट करतें काना जी को मुं आपको काना जी को ड्रेस पहना के भी दिखादेती हूं इस तरीके से आप किदर से भी पिणा सकते हैं ऑपन साइट से भी रख सकते हैं या बेक साइट से भी रख सकते jewel या नो जीख having कान जी को कम से कम अच्छे से कवर करना ही चाहिए अगर कवर निकरेगा तो फिर ठंड की ड्रेस पहलाने का जी से को इस तरी किसे आप कान जी को ड्रेस पहला सकते हैं बहुती अराम से आ जाएगी फिटिंग कान जी को चार से पांच नमबर कानाजी के लिए अभी मैंने वीडियो प्लोट कीती तो तीन नमबर कानाजी के लिए सेम यही ड्रेस बनाने के लिए रेक्वेस्ट आई थी तो मैं आजी है तीन नमबर कानाजी के लिए आपको ड्रेस बता रहे हूं step by step मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया हुआ है आप वीडियो पूरी देखिएगा वीडियो को skip ना करें अगर आपको skip करेंगे तो विद्वी समझ ऐसा होता है कि नहीं आता है इस तरीके से हमें dress बनानी है पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आए कानाजी का लूप कितना अच्छा आ रहा है? यह देखिए को क्या ब्यार आ रहा है? तो चैली फैंट्स आज की वीडियो इस सटे बना ले집ी बहुत ही भूबसरू इस जो कि बनाना प्रेंश ox बहुत ही आसानaltet देखे फैट्स अब हम इस तरीके से एक लूप बनाएंगे और इसमें से क्रोशा हुप निकालेंगे थोड़ा सा हम धावे को टाइट कर देंगे जिसे के हमारा क्रोशा अच्छे से मूव होता रहेगा इसके बाद है कि हमें यहां पर चेन बनानी है दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा अब तरीके हमने यहां पर टोटल बारा चेन बना लिए हैं मनाने के बाद 2 chain हमें या पर एक्स्तरा लेटनी है 5 एक्ट्रा जो दो च्यरिद हमने लिए उनिये को हमें स्किप करना और तीसरी चैन मिरे जाकर याप एस तरीके से देखिए एक डबल कोश्य करेंगे इसमें से पहले दो चैन निकालेंगे और फिर दो निकालेंगे अब सेम इसी चेन में हमें फिर से एक डबल कोश्य और करना देखिए पहले दो चेन निकाले फिर से दो चेन निकाले अब नेक्स चेन में हमें सेम इसी तरीके से दो डबल कोशय लेंगे यह एक बार डबल कोशय हो गया सेम इसी चेन में से एक बार और डबल कोशय लेंगे तो इसी तरीके से पर जितनी भी हमारी यहां पर चेन है सभी में से हमें दो दो बार डबल कोशय करके यह रो कंप्लीट करनी है तो चलिए मैं इरो कम्प्लीट कर लेती हूं और कम्प्लीट करने के बाद आपको next step बताऊंगी यह देखे फैर्स हमने पूरी रो कम्प्लीट कर लिया है स्टार्टिंग में हमने डबल कोश्या लिया था नया है जो हमारा दो चेन चोड़ने के बाद तीसरी चेन में दो डबल कोश्या लिया थे और स्टार्टिंग में हमने दो चेन चोड़ी थी वह इक डबल कोश्या हो गया और इसी तरीके से हमने लास्ट में जो चेन है उसमें हमने एक ही डबल कोश्या लिया है बाकि सभी बीच में जितनी भी चेन है, सभी में से हमने दो दो बार करके हाँ पर यह डबल कोशा करके पूरी रोग कमप्लेट किया है, आप देखें, नेक्स चेन में हमने फिर से दो चेन लेनी है, दो चेन लेने के बार देखें, जो नेक्स चेन आ रही है, जहाँ पर हमने करें लो हैं वहीं 2 चेन लिये उस से जो next 0 उसमें हमें एक बार बल कोश्या करना है App लिए। गउते हैं उससे हमें Ł1 ही काउंट करेंगे ले लिया हमने यह ले लिया लिए जो तीसे मनफें दो आपक पार म progress स्वेत्पृ कोश्या क्रना है लिए管क इसने किया थ्य continues यह दो करना है कि इसे इसी तरीक़े से पूरी रहे करनी है कि इसी तरीके से पूरी रहे हैं में अब देखेशी के टरीके से आ जाएगा अब देखे हमें इहां पे दो चेन लेनी है और दो चेन लेने पते के ठोड़ाशन दिजाइन लेटेंज परने तीन टीन लेलेंगे हम यहां पर तीन टीन लेने के बास यहां हमने इसे स्कीप करेंगे और जो दूसरी चेन हमने ली थी दो चेन ली थी हमने देखिए दूसरी चेन में इस तरीके से क्रोश्या हुग डालना है निकालना है दो चेन आएंगी दोनों को एक साथ निकाल देंगे इसके बाद देखिए हमें नेक्स चेन है उस पर डबल कोश् दूराईने लेनी है, ये हमने तीन चेन ले ली आप देखिए हमारे हाँ पर जहां पर हमने जोईन किया है वहां से हम क्रोश्य पर निकालेंगे, धागा लाएंगे यह दो चेन आगई दोनु चेनों को एक साथ निकाल देंगे फिर इसके बाद जो next chain है next chain में हमें एक double crochet कर देना है इस तरीके से हमारा कुछी design आएगा एक बार और देखेंगे यह देखें तीन चेन होई तीन चेन लेने के बाद यहां से जहां से हमने तीन चेन लिये वहां से हमें क्रोशा को किस तरीके से डालना है और यह ऐसे लेकर आना है chain को और इन दोनों चेनों को एक साथ निकाल देना इसके बाद next chain में डबल कोशा करना है तो यह देखें मारा कुछ इस तरीके से यहां पर design आ जाएगा पूरी रों हमें इसी तरीके से complete करनी है कहीं भी कोई हमें क्रोशा बढ़ाना नहीं है सेम इसी तरीके से सभी चेनों में से हमें design मनाते वह डबल कोशा करके complete करना है यह simple बनाना चाहिए dress तो आपको क्या करना है इस रो में तो हमने देखें इस तरीके से design मनाया है अगर आपको यही dress इसी size में बनानी है और यह design नहीं बनाना तो तो आपको यह करना है जो हमने 3rd row में design क्या है इसके जगे half double कोशे की एक row complete करनी आपको हर चौती chain में से दो बा half double कोशे बनाएंगे और यह 3rd row है half double कोशे बनानी है और यह design मन के थोड़ा सा माई चोली जाए बड़ी सी आएगी तो अगर आपको simple बनानी है तो आप इस तरीके से इस वाली row की जगे आप simple half double कोशे की row बनाके यह complete कर सकते हैं तो देखें हमारा यहां पर इतना काम हो गय बना इस तरीके से यह अपने यहां पर जॉइन कर दिया एक बार आगे वाली chain मी ले जाएंगे लेंगे चेन ऐसे लेंगे और इसे यहां से आगे बढ़ा देंगे इससे क्या होगा हमारा बहुत अच्छे से यहां पर जॉइन हो जाएगा और एक बार और कर देंगे, बहुत अच्छे से हमारा यहां पर यह जॉइंट हो जाएगा, इतना करने के बाद हम यहां से धागे को कट कर देना है, यह देखिए हमारा यहां पर इतना काम हो गया है इसे क्या करना है इस तरीके से इसको बिल्कुल से मोड़ना है यहां से हमारा जॉइन था तो यहां पर हमें एक मार्क लगा लेना जो हमारा सेंटर पॉइंट आता है देखिए हमारा सेंटर पॉइंट यह इस दाने के उपर आ रहा है तो हमें कहां से स्टार्ट करना है देखिए यह जो हमारा सेंटर का यह डिजाइन है इसके साइट से दो दाने यह और दो दाने यह यहां से हमें स्टार्ट करना है और स्टार्ट देखिए कैसे करेंगे यह हम यह देखिए इस तरीके से हमें धागे को जोड़ना है जोड़ने के बाद दो चेन लेनी है दो चेन लेने के बाद देखिए यह डबल कोश्या है एक तो यह हमारे दाने के उपर हमने यह देखिए लिया है चेन इसके बाद हमारा जोई डबल कोश्या आ रहा है इसके उपर हम कि यहां से लेना है यह देखिए मेरा डबल कोष्य इसे तरीक से आगा कितना करने के पदे waragna इन डान सा आएगा जो हमार डीजाइन मन आयो हूगा हमने इसके उपार से एक कान डबल कोष्य ले लेंगे इसमें से हमें डबल कोष्य लेना एग चाहि genau कि इस देखिए फूल सा घया है इसमें से लेना है हमें डबल कोशिय घर कि इस ने सanno कि इस में से हमें डबल कोश्र लेना इस तरीके से अब फिर से हम इस फ्लावर मिलेंगे और यह देखें यहां से इस तरीके से हमें यह डबल कोश्या लेना है यह देखें हमारा सेंटर का फ्लावर यह था दो फ्लावर हमने इधर के लिए यह सेंटर का है और यह दो लास्ट के तो हमें यहां तक करना है यह डबल कोश्या यह देखिए कुछ इस तरीके से हमारा यह बन के आ जाएगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव एक और हम यहां से निकालेंगे डबल कोशिया यह देखिए अब हमारा यहां से यहां तक यह डबल कोशिया करके हमने पूरा बना लिया है अब देखिए नेक्स रोपे हमें क्या करना है दो चेन लेंगे सबसे पहले और दो चेन लेने के बाद जहां से हमने दो चेन लिया है इसी वाली चेन में हमें जो एक पर डबल कोशिया करना है आब नेक्स चेन पे पी सब्सक्राइल करना है रोको कम्प्लीट में बस हमें क्या ना जो लास्ट की चेन है उसमें से हमें डबल क्रोशिया दो बार लेना है जिससे कि हमारी सिर्फ जो कोने हैं ड्रेस के वह बढ़ते हुए जाए सेंटर में हमें नहीं बढ़ाना है कुछ भी यह देखे हमारा लास्ट का हो गया है अब यहां से हमें एक बार और इसमें से भी हमें डबल क्रोशिया लेना है दो बार लेंगे जिससे कि हमारी किनारी बन जाएगी यह देखे हमारा यह इस तरीके से फिर बढ़ता हुआ जाएगा अब नेक्स रोपे भी से हम इसी तरीके से करना है अब हम यहां पर बढ़ा चुके हैं तो अब हम यह दर नहीं बढ़ाएंगे जिस साइट से हमारा यह रोग खतम करेंगे उधर से हमें सिर्फ बढ़ाना होता है बीच के जितनी भी देखे चेन हैं यहां पर सभी में से एक बार डबल कोश्या कर रही हुए इसी तरीके से आपको यह फूरी रोग कम्प्लीट करनी है बस यह जो हमारी फर्स रोग में तो हमने इंक्रीज किया है दोनों साइट आप क्या करना है कर से इधर जाएंगे तो इधर बढ़ाएंगे इस रोग में इधर को आएंगे तो इधर वाला बढ़ाएंगे डबल कोश्या करके बस हमारे कोने कोने हमें पर बढ़ाने हैं सबस्क्राइब करना ना भूलें लाइक भी किजिए कमेंट भी किजिए और यह अभी तक सब्सक्राइब कीजिए और अप बहुत से लोग ऐसे जो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें करते मैं लुकि Зब्सक्राब करने से आपको फोई भी नुक्साल नहीं है उल्ट आपको मेरी जो वीडियो नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगी हो सकता आपके कोई यूसफुल वीडियो हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कीज़े फ्रेंट्स देखे फ्रेंट्स हमारी यह रो पूरी हो गई है तीसरी रो है अब हमारी यह चौती रो आएगी यहांसे भी देखे मैंने इनक्रीस किया है तीनारी इस तरीकैसे बढ़ती हूँ जा रही है अब देखे हमने यहां पर जो नेक्स चैन है फिर से घुल में यह डूबल-कुशर गर दिया है यह देखे हमारा यहां से पीच में चितनी भी चैन है हम सभी मैं से double go शे कर रहे हैं बस last में जाकर हमें increase करना होता है बहुत ही easy हमारा dress का method है आप बहुत असानी से बना सकते हैं new camera तो भी आप बहुत easily इसे बना सकते हैं बिल्कुल भी problem नहीं है चोली भी stretch के जो हमारा ऊपर का yook बनाया हमने इसमें भी आगवर आपको तो इससे आपके स्रीव बगर रखी भी कोई दिक्कत नहीं है और काने जी बहुत अच्छे से यहां पर कवर भी हो जाएंगे तो यह देखे हमारे यह कुछ इस तरीके से इंक्रीज होता जा रहा है यह जो दो चेन का हमारा डबल गोश्या मानते हैं एक बार डबल गोश्या लेंगे स्टार्टिंग में हमने दो चेन ले लिया है बस इसी तरीके से हमारी है कंप्लीट हो जाएगी मैं यह वाले साइड आपको पूरा बना के दिखा रही हूं जिससे कि आपको बनाने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी और बहुत अच्छे से आपको समझ भी आ जाएगा कहीं से भी वीडियो को कट नहीं किया मैंने यह पूरा आपको अच्छे से समझ आ जाएग और अगर आप एक बार पूरा लेंगे न तो आपको वमेशा यह याद रहेगा बिल्कुल भी आप भूलेंगे भी नि यह देखे लास्ट के डबल कुश्य तक हो गया अब हमारी जो दो चेन का डबल कुश्य होता उसमें से हमें एक पर और लेना है और हमारी यहां से फिर हो कम्प्लीट हो गई है है अब देखे हमें आपे इतना काम कर लिया देखे इसके बाद हमें एक तो नी चेन ले लिए हमने का मारा डबल कुश्य होगे और दो चेन यहां आपे एक्स्रा ले लिया We distribute इस तरीक से बबल यहां पर लूप बनके आ जाएंगे और अगर आपके ऊउन मोटी है थोड़ी सी तो देखिए जैसे हमने एक दो तीन चारवण है अगर आपके तो पांच की जगे चार रोबनाइए जिसे कि आपका ड्रेस बहुत जादा बड़ा नहीं हो जाएगा कभी-कभी ऐसा होता है जैसे जो उन मैं यूज़ कर रही हूँ वो थोड़ी पतली है उसके हिसाफ से मैं आपको बताती हूँ लेकिन अगर आप थोड़ी मोटी उन यूज़ कर रहे हैं उन का बहुत इधर होता है तो ऐसा होता है कि ड्रेस में फार्क हो जाता कहीं ऐसा नहीं अगर मोटी उन से बनाएं आपकी ड्रेस बड़ी हो जाए और आप कहेंगे कि ड्रेस बड़ी बताईए आपने बड़े कानाजी के लिए तो इसलिए उन का ध्यान रखिए, बहुत जादा मोटी उन काना जी की ड्रस में यूज़ ना करें, मैं जब भी मोटी उन यूज़ करती हूँ तो मैं आपको इस पेशल बता देती हूँ वीडियो में, कि हमने आज मोटी उन यूज़ किये, और जब मैं आपसे कहते हूँ बे वीडियो दिखाने में, मैं आपको उन की एक्चुल क्वाल्टी होती हूँ नहीं दिखा सकती हूँ तो यह देखिए हमारी लास्ट की जो चेन आ गई है इसमें से भी डबल कुश्या ले देंगे हमारे यह पे लूप बन गया है देखिए बड़े-बड़े से आब हम यह आ भी आ देखिए यहां से इस तरीके से दगये इस तरीके से नहीं मन जायगा एक चेन और लेंगे एक चेंग लेने के बाहते कि जो नेक्स टूप है वह मारा उसमें से इस तरीके से धागा लपेटइंगे एक बार और यह दो बार कि heav कि ज्ञाद मोटा मोटा नहीं बना जैब के लिए नहीं बना यह देखिए एक चेन ले ली फिर नेक्स लूप में भी इसी तरीके से हमें एक बार धागा लपीटा यह दो बार धागा लपीटा सारी चेन एक साथ उतार दी और एक चेन एक्स टार ले ली फिर इसी तरीके से सभी लूपों में से हमें यह इस तरीके से लॉक करना है एक चे लेने के बाद next loop में से लोग किया, लोग किया वैद लोच लूप में इसी तरीके से करना है, बस हमारा यह इसी तरीके से लोग कंपलेट हो जाएगी आप चाहे तो देहिए जैसे मैं यह बना रही हूँ न कि लोग कि ले यह capita shelf byomorph ली और ये दो बार दागा लपेटा इस तरीके से लॉक किया इसको लॉक करने के बाद एक चेन ली एक बार दागा लपेटा देखिए दो बार हो गया अब हैं सारी चैनओ को एक साथ निकाल दी है अभी लॉक ने है Bund को लॉक किया और यह एक चैन लेली है पिर विद्सकेर लॉप है हमारे देखिए है कि इसको हमने सभेख कर दिया रोक करने के बाद एक दो जैसे हमने स्टार्टिंग में किया था सेम उसी तरिके से हमें यहाँ पर दूसरी चेन ले जाके यहाँ पर हेले यहाँ सब्सक्राइब लयको उख सकते ह Вас? और नीचे जाके यह और लोक कर सकते हैं और पुम्हें से थागया को कट करके निकाल देना है यह देखे हमारा यहां पर इस तरीके से यह डिजाइन बनके आगया है यह पास रिक्वेस्ट आई थी कि दो नंबर और तीन नंबर कानाजी के लिए आप इस तरीकी की ड्रेस बताईए तो मैं इसलिए ड्रेस बनारी हूं प्रेंड्स और सर्दी का मौचमर बहुत ही सुन्द है यह देखिए हमारा सेंटर है हम यह दो और दो इंधर से लेना है यह सेंट्र का पॉइंट हो जाएगा कि यहांसे किस तरीके से लिख आलव ह Salem और और ते लांचे कर देंगे अई में था सुन्सरस कर देंगे erste साइड से हैं सेथरे साइड़ 새ए साइड तो हमी हम यहीं से हमें common आहिए हमारा सेंटर पॉइंट है और यहां से हमें स्टार्ट करना यहां से करेसे उस सथाइट किया थikes था उसी तरीके से स्टार्ट करना है यह हमनें दो छेंग देखि एमि दो चैन लेनेके बाद अब हमारा फिर से यहां पे फूल फूल सा आगया है जो हमने बनाया था यह देखिए यहां से निकाला एक डबल कोश्य लिया फिर जो हमारा डबल कोश्य आ रहा है उसमें से हमें निकाल लेना है पिर से हमारा यह फ्लावर सा आगया है यहां से हमें डबल कुश्चा लेना है अब यह देखे हमारा सेंटर है जहां से हमने जॉइंट किया हुआ है एक बार हमें यहां से भी निकालना है थोड़ा सा यहां से साइट सा है तो अराम से निकालेंगे यह देखे बहुत अराम से हो जाएगा वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है यह हमने यहां पर डबल कुश्चा कर दिया अब देखे हमारा फिर यह बूटी से आ गई है यहां पर य और यहां से ले लिया अब हमारा यह दुट्रोश्चे देखे एक बार आपको प्लावर नीचे से डबल कुश्चा लेना है एक बार आपको डबल कुश्ची की ऊपर चैन से लेना है कोई प्रॉब्लम नहीं है बहुत आराम से आप बना सकते है कि कुश्चे अगर पतला इस इस तरीगे से चैन उठाने में कोई भी प्राव्लम नहीं होगि प्रैंश और एक चैन और हम यहां से लेनी है अग्लिए हमारा हां पे इतना हो गया है हुआ है हुआ हमने फंदे उठा लिया है अब सेम हमारा जैसे हमने दूसरी साइट पर यह रोग पूरी किया उसी तरीके से हमें यह भी रोग पूरी कर लेनी है यह देखिए फर्स्ट रो है हमारी यहां से हमने चेन उठाई है सारी तो हमाने फर्स्ट रो में किया था देखिए सेम इसी चेन में से एक बार और डबल क ही तरह सब्सक्राइब और फार शुम्त करने यकर्षड कर दिया हमें और सिंप्रीन बीच में इतनी फिल पिचेन है इसलुम सब्सक्राइब सकते नहिर सop अब यह हमने जहां से दो चेन का डबल कुश्य हम जो मानते हैं यह वो दो चेन आ गई हैं तो हमें यहां से इंक्रीज करना है यह एक बार हो गया देखिए एक बार और यहीं से लेंगे तो हमारा यहां पर बहुत अच्छे से कॉर्णर बनके आ जाएगा यह देखिए और बाकिया हमारा सेम जितनी रों नहीं हाँ बनाई है उतनी ही हमें इतनी बनानी है तो मैंने आपको यहां तक बनाना बता दिया तो मैं इसे पूरा कंप्लीट कर लेटी हूं उसके बाद आपको बताती हूं हुआ कि देखे प्लैड के लिए मैंने यहां प्रेंबनाली मैंने कर देआ हैं यहां से यहां से मैं द्ब्सकाटा और कि कर दी है की यहां से दूसरे ने खिल लिए यह इसे नॉट लगाएंगे और देखें यह दागा एक साइड करेंगे और यह चेन हम इदर से निकाल लेंगे यहाँ पर देखें हमें यह दो चेन लेने के बाद जो माई नेक्स चेन है यहाँ पर डॉबल कुशन लेंगे 3 chain लेंगे, 3 chain लेने के बाद देखे, यहान से जैसे हमने ड्रेस में बनाए, उसी तरीके से, यहान पर यह flowers बनाएंगे, अब इसके बाद नेक्स चेन में, एक डबल कोश्या फिर से लेंगे, ऐसे, फिर से 3 chain लेंगे, तीन चेन को यहां पड़ा पर आसे करके लॉक करना हमें अब नेक्स चेन में फिर से डबल कोशा करना सेम ऐसे करेंगे जैसे हमने international design बना आया था सेम उसी तरीके से हमाँ कैप में भी design बना देंगे फिर से देके तीन चेन लिएंगे यहां से निकालेंगे हुँ और इसे यहां से लॉक कर देंगे हैं सिदन एक्सटेंगे में डब़ल खूश को है इससी तरीके से में यह पूरी रू कोप्लीट करने ङ dropping on और इतके में कर लिपकर्ली है यहां से श्दो दागे को कट करना देखिने यह तक कर लिए यहां पर हुए मैंने यहां पर कट कर देंगे अब देखी हैं यहां से सीधा है और यहां से उल्टा है इस तरीके से हमें प्टिछ करना है किनारी से बिल्कुल, इस धागे से जाए तो आप इस धागे को नट भी लगा सकते हैं, दोनों या पे धागे भी अड़्जेस्ट हो जाएँगे और यह देखे backward stitch भी कर लेंगे आप और धागे भी करण से चाएँगे इस तरीके से वम नट लगा ली हमने अब इन्हें बिल्कुल किनारी से पकड़ते हुए हमें स्टिश करना है दोनों साइट की पट्टियों को पकड़ेंगे और ऐसे हमें यहां पर स्टिश करना है अब यहां पर हमें स्टिश कर दिया है अब यहां पर हमें क्या करना है ऐसे थोड़ा पर जासे हम कच्चा करते हैं एक चेन छोड़के एक चेन छोड़के इस तरीके से सुई निकार लेंगे यहां पर मारी ग्यादरिंग हो जाएगी थोड़ी सी और इसे दावियों को अच्छे से हीच देंगे थोड़ा सा बहुत ज्यादा टाइट हांसे ना कीची क्योंकि ऐसा नाओ कहीं ऊन ही टूप जाए तो इतना टाइट कीजिए जिससे की सारा इकटा हो जाएगा बस यहां पर और इकटा होने के बाद यहां पर एक दूबार इस्टिश कर देंगे बहुत ज्यादा स्टिश करने की भी जरूरत नहीं है यह बहुत अच्छे से यहां पर सैट हो जाएगा और यहां पर देखिए हमें सिंप्ली नॉट लगानी ऐसे नॉट लगाके धागे को कट कर देंगा एक्स्ट्र धागे जो आपके हैं इन्हें भी आप कट कर दीजिए कि और हम कैप को इसे पलड़ देंगे इसके मारी आपकर का लोग कितना प्यारा रहा है यह देखिए और देखिए मैंने यह द्रश भी पूरी बना लिया इस साइड का भी मेंने कंप्लीट कर लिया है एक डोरी बना लिया है अगर आपको Ciye तोड़ा सा लंबाई लगती है तीन नमबर के हिसाब से तो आप इसमें जैसे हमने होटाता है अगर आपके नौर्मल के पितल में यहाद बहुत जाएगे और अगर आपके अस्त्रधातो वाले कानेजी है तो उनकी हाइट थोड इसी कम होती है उसमें आपको क्या करना है एक रोस में कम कर देनी है पांच के जागे सिफ चार वो करेंगे नीचे कर डिजाइन सेम रहेगा चोली कर डिजाइन भी सेम रहेगा ठीक है कानेजी को पिना सकते हैं अब देखिए उपर से एक दो तीन जो हमारी तीसरी रो है उसमें हमें इस तरीके से करना है यह हमने ऐसे किया और यहां से हमें है जो हमने डोरी बनाई है कि डोरी को ले जाएंगे इस तरीके से हम ड्रेस में अपने काना जी की डोरी डाल देंगे यह डोरी ऐसे डली रहेगी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उसमें बिल्कुल भी तो मैं देखिए आपके ड्रेस बिल्कुल कम्प्लीट हो गई है और ड्रेस का लूग हमारा बहुत अच्छा आ रहा है और सा आशी केसी नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को रादी रादी